हेलो फ्रेंट्स गुडिवनिंग कैसे हो आई होप कि आप लोग अच्छे ही होंगे फ्रेंट्स आज की इस वीडियो आप लोग से में कला वर्ग का टेस्ट लोगा है इस पिसल यूपी बीएट एंटर्स एक्जाम 2022 के लिए फ्रेंट्स इस टेस्टे में दो टूटल आपके कोश्ट्स होंगे वो होंगे 25 अगर आप लोग 25 में से 12 प्लस कोश्ट्स करेट करते हैं तो आपकी कला वर्गी तैरी अच्छी है और ये कोश्ट्स में पहले की क्लासे में करवा चुका हूँ यानि कि आप मैं आप लोग का टेस्ट ले रहा हूँ रिविजन करवा रहा हूँ तो चलिए इस कलास को स्टार्ट करते हैं सबसे पहला कोश्ट्स आपकी स्किन पे आ गया है कि निम्नोक्त में से कौन सी विस्तो की सबसे लंबी नदी है चार आपशन आपके सामने दिगें जो 2 questions का right answer आप लोग comment box में फड़ अफड़ बताने का प्रयास करेंगे तो विस्तो की सबसे लंबी नदी कौन सी है सब लोग जाप देने का प्रयास करेंगे तो वो है निल नदी और इसका जो है C वाला बिल्कुन करेक्ट हो जागा अंसर सूचने का अगर आपको लोगो ज्यादा समय चाहिए तो आप लोगो वीडियो को रोग भी सकते हैं बेर्ड से समधी कुछ डाउट से वगारा हूँ शबी को पता भी होगा इंद्रा गांधी नैसनल ओपेन युनिवर्सिटी ओफनिस का जो है बी वाला बिल्कुन करेक्ट हो जाएगा चलिए अगला प्रशन निम्नोक तराजबंसों में से किसने स्रिलंका एम दच्छन पूरीवी एसिया को जीता था सबी लोग जो आप देने का प्रयास करेंगे अगर आपके मन में बीएट से सम्मझेती कुछ भी डाउट है तो आप लोग कमेंट बक्स में अपना डाउट के लिए कर सकते हैं मैं सबी का जवाब दूँगा और बीएट की जो भी अपडेट हैगी कोई भी अपडेट हैगी वो अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल एजुकिशन साहिल की तरब से ही देखने को मिलेगी रियल निउस आपको देखने को मिलेगी कोई भी फेक निउस आपको इस चैनल के मादम से देखने को नहीं मिलेगी तो कौन सा राजबंस है जिसने सिलंका एवाम दच्चिन पूरवी एसिया को जीता था तो वो जीते थे चोल राजबंस होने और इसका जो है सी वाला बिलकुन करेक्ट हो जागा यहाँ पे कूट वाले आप्शन आ गये हैं यहाँ पे देखिए इसमें आपको जो है मिलान करना है सूची फर्ष्ट को सूची सेकेंड के शाब जूम थोड़ा कम किये दे रहा हूँ चलिए अब इसमें मिलाई है सब लोग 54 का जॉब देने के प्रास करेंगे आंसर सूचने का अगर आपको ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोग भी सकते हैं और भी क्लासेस देखने ही तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं आप लोग हमारे टेलिग्रम गुरुप से भी जॉइन हो शकते हैं टेलिग्रम गुरुप का नाम है एजुकेशन भी साहिल वीडियो को डिस्किप्सिन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ क्रैस कोर्स बगरा परचेश करना है तो वीडियो को डिस्किप्सिन बॉक्स में दे दिया हूँ लिंक परचेश कर सकते हैं यहां पे शाशक हैं और उनकी राजधानी हैं मिलाना है आपको तो दिखें यहां पे प्रतिहार राजबंस प्रतिहार राजबंस की जो राजधानी थी वो कन्नोश थी ओके चंदेल राजबंसों की खजराहो थी परमाल की धार थी चालुक की अहिल वार थी यानि कि सीधा सीधा बिल्कुन दिया गया है यह वाला बिल्कुन करेक्ट हो जाएगा ठीक है कुछ डाउट्स चलिए आगे बढ़ते हैं गदर पार्टी के एक प्रमुक नेता थे कौन गदर पार्टी के एक प्रमुक नेता थे कौन 55 का जॉप देने के प्रयास करेंगे तो कि एक जो प्रमुक नेता थे में लीडर थे लाला हर्द्याल ओफनस का जो है बी वाला बिलकुन करेक्ट हो जगा अगला प्रशन यहां पर देश सकते हैं दी मेकिंग आफ दी महात्मा फिल्म की निर्देशक कौन हैं तो इसके जो निर्देशक है माई डिफरेंट्स वो हैं स सेम बेनेगल शाम बेनेगल इनका कभी कभी कोस्टेंस पूछा जाता है कि इनका शमन्द किस्से है तो फिल्म इसे है ये भी आपको पता होना चाहिए ठीक है चलिए निम्नोद्र राजों में से कौन सा आपने शुंदर सागर पुलिनो के लिए जो है सबसे अधिक शोबिक ख्यात है कौन सा शहर राज वो है आपका गोवा ओप्शनिस का जो है बी वाला बिल्कुन करेक्ट हो जगा गोवा छेत्र फल में सबसे छोटा राज है भारत का सबसे बड़ा आपका राजश्थान है चलिए प्रती वर्स जो है उपभोगता दिवस कब मना जाता है प्रती प्रती वर्स उपभोगता दिवस मना जाता है पंदरा मार्च को ओफनिस का जो है सी वाला बिल्कुन करेक्ट हो जगा चलिए तक चिसिला के प्रशिद इस्तल के रूप में होने का कारण था होने का जो कारण था माई डिये फ्रेंड्स वो था आपका गंधार कला का ठीक है अफनिस का जो है सी वाला बिल्कुन करेक्ट हो जगा भारत में प्रथम शुर्ण मुद्राई किसने चलाई थी भारत में प्रथम शुर्ण मुद्राई किसने चलाई सबी लोग जो आप देने के प्रयास करेंगे 60 का राइट असर क्या होगा तो भारत में प्रथम शुर्ण मुद्राय जो है चलाई थी यूनानियों ने ओफनेस को जो है बी वाला बिलकुन करेक्ट हो जाएगा जितने भी लोग टेस्ट को दे रहे हैं फड़ा फड़ वीडियो को लाइक कर देंगे और टॉपिक वाइस की वीडियो में आ गया तो कल से आपकी टॉपिक वाइस की क्लासिस स्टार्ट हो जाएगे ठीक है जी के की भी चलिए शती प्रथा को निरुसाहित करने वाला मगल शमराट था कौन? जो है किसे माना जाता है? सुची फेश्ट को सुची सिक्ट शे मिलान करना है 63 का जौब देने का प्रयास करेंगे सबी लोग सबी लोग जौब देने का प्रयास करेंगे answer सोचने का अगर आपको ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोब भी सकते हैं अच्छे से आप लोग प्रयास करिए उतर शबी लोग जौब देने का प्रयास करेंगे तो यहाँ पे अंतर जी खिडा पिलोशान में चला जाएगा उसके बाद एक मिनट यह आपका इसमें चलाएगा उसके बाद अही छटर अही छटर जो है आपका पंक्चाल में चला जाएगा आलम मीरपूर आलम मीरपूर आपका सैंधो शब्विता का एक इस्थल है उसके बाद कन्योज नगर महोधर श्री में चला जाएगा यह आनिकि ए वाला आपका रही है ठीक है चलिए इसको आपने नोट कर लिजीगा इसमें भी आपको मिलान करना है उसी तरह चलिए 64 को जाप दीजे सबी लोग तो यहाँ पे जैसे कौशाम भी दिया गया है कौशाम भी कौशाम भी वत्स महा जनपत की राजधानी थी तो A का 4 में चला जाएगा ठीक है उसके बाद काल सी काल सी में असोक का 14 लिया लेक हुआ था 1 में चला जाएगा ठीक कड़ा में सेर साकी मरतु होई थी तो C का 3 में चला जाएगा कलिंजर वन मिनट में श्टेक हो रहा है किच तो यहाँ पे देखे यहाँ पे मैं कड़ा वाला को इसको बोल दिया था तो कड़ा में सुल्तान जलो दिन हिल्दी की हट्ता होई थी और कलिंजर की सेर सा की मृतु होई थी कलिंजर में ठीक है B वाला इसमें सही हो जागा आप लोग अच्छे से नोट कर लिजेगा कुछ डाउट से है तो कमेंट वाक्स में डाउट के लिए करें चलिए इसमें भी आपको इसमें ही मिलान करना है उसी तरह 65 का जौब देने के प्रयास करेंगे तो कोईल का शम्मद है कुद्बूदीन एबक से खजुहा का शम्मद है मुझे कासी के बताना चाहिए तो देखे कोईल का कुद्बूदीन एबक हो गया और काशी का अथरवेशे हो गया खजुहा का शम्मद किस्से है औरंग जेप के है और गंड गुंडार इसका सम्मद चंदेल से है तो ओफन इसका बी वाला बिलकुन करेक्ट हो जाएगा चलिए अगला प्रशन देखते है वर्स 2011 की जनकर्णा के अंसार उत्तर प्रदेश में मुख कर्मियों की जो है संख्या कितने थी जन संख्या तो 4.46 के रूंड थी मुख कर्मियों की संख्या चलिए सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ मिलान करिए इसमें आप्शन में दिखाये दे रहा हूँ तो चंदावर मुहमद गौरी से सम्मनित है यानि कि एका टू में चला आजाएगा उसके बाद चुनार चुनार जो है मलिक हुशैन सरकी से सम्मनित है ठीक है यहाँ पर देखे चंदावर जो है चंदावर मुहमद गौरी से सम्मनित है ठीक है मुहमद गौरी और यहाँ पर चुनार चुनार का शमनित सेर सासूरी से है उसके बाद जौनपुर मलिक हुशैन सरकी से एंड जहासी बीर सिंग बुंदेला से तो इसका जो आफशन होगा ये वाला यानि की A का 2, B का 4, C का 3, D का 1 आप लोग इसे अलग-अलग लिख लिजिगा तब आपके समझ में आ जागा टारिकी की राजधानी है क्या? टारिकी की राजधानी बताइए क्या है? टारिकी की राजधानी है अंकारा नेमलिकेत में से किस दिन विस्व जल दिवस के रूप में मना जाता है? विस्व जल दिवस के रूप में मना जाता है कब? 22 मार्च को ठीक है ओफनलेस का जोंब ए वाला बिल्कुन करेक्ट हो जागा अगर विस्थ प्रतिविदिः उसमूशे तो 22 अप्रेल याद रखना है ठीक है 22 अप्रेल चलिए बैंगला देश की मुक्ति के समय पाकिस्तान के सासा कौन थे बांगला देश की मुक्ती के सम्मेय पाकिस्तान के शाशा कौन थे? तो वो थे यहां खान चलिए इनमेसे किस राज़ की लिंग अनपाथ 1000 से अधी है तो केरल राज़ की लिंग अनपाथ 1000 से अधी है और अफनेस का जो है डी वला बिलकून करेक्ट हो जाएगा चलिए होकी विस्ट कॉप टूनामेंट 2018 कहा आयो जीत हुआ था ये आयो जीत हुआ था अपने देश भारत में ही ठीक है चलिए नमिल्खित में से एको को छोड़ कर सभी समुद्रितर्ट भारती प्रयादी पशिमें वाकेला कौन सा है मरीना आपका ठीक है ये इसमें से अलग है बाकी सब पशिमें इस्तित है बीबी का मगबरा कहा है इस्तित है ये औरंगाबाद महाराष्ट में है ठीक है तजाकिस्तान की राजधानी क्या है तजाकिस्तान की राजधानी है दूशा नवे ओफिनस का जो है सी वाला बिलकुन करेक्ट हो जगा शो फ्रेंड्स ये थे कला बरगी के टॉप 25 कोशिंस इन 25 कोशिंस में से आपके जितनी भी कोशिंस करेक्ट हुए हो तो आप लोग अपना नाम और इसकोर कमेंट टू बक्स में ज़रू होते हैं ऐसी वीडियोस देखने के आप लोग हमारे चैनल से जूड़े रहें चैनल भी बैट की अपडेट आए वो अपडेट आपको शब से पहले इस चैनल के मादम से मिल सके हैं